ब्रहुभाजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नोदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्धात्मिक महत्तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महत्वपूर्ण स्थान है, विशेश महत्तो है। नोदुर्गा के नो रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। मारकंडिये चिकित्सा पध्यति और दुर्गा कवच में इसका उलेक है। नो आउशदि स्वरूपों को सरुप्रथम मारकंडिये चिकित्सा पध्यति के रूप में दर्शा है गया। और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रभाजी द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। इसलिए प्रतेक देवी आईरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आईरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुरगा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करने चाहिए। संपूर्ण विश्वी देवियों के स्वरूप हैं। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं, वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे, तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब भल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। पूरवक सेवन करता है। उसके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इससे पीडित व्यक्ति को सिद्धिदात्री देवी की आराधना करनी चाहिए। इस प्रकार प्रतेक देवी आयरवेद की भाषा में मारकंडिय पुराण के अनुसार नौ आशदि के रूप में मनुष्ट की प्रतेक बीमारी को ठीक कर रक्त का संचालन उचित एवं साफ कर मनुष्ट को स्वस्त कर दी है। अता मुनिष्ट को इनकी आराधना और इन आशदियों का सेवन करना चाहिए।